PAN INDIA outreach PROGRAMME के तहत सेक्रेटरी DLSA SIRMAUR आज आपके साथ एक ऐसा केस डिस्कस करेगा जिससे आपको पता चलेगा कि कितने वल्नरेबल होते हैं जो बेडरिडन होते हैं या DIFFERNTIALLY ABLED होते हैं। ये कहानी एक क्लासिक केस है और आप स्क्रीन पे देख सकते हैं Suraj S Kumar, state of Kerala, honourable high court या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट नहीं, रादर केरला सेशंस कोर्ट की जजमेंट है, मगर फिर भी इसको लिया गया है। तेरह दस दो हज़ार इक्कीस की ये जजमेंट बहुत ही सेंसेशनल न्यूज़ पे बेस्ड है। किस तरीके से हमारे जो वल्नरेबल, मार्जिनलाइज्ड, कोई भी DIFFERNTIALLY ABLED या mentally retarded section of society particularly लड़कियाँ होती हैं, उनको वन प्रिटेक्स्ट और दी अदर, कभी शादी के झांसे के बहाने, कभी किसी और के बहाने फंसाया जाता है, ट्रैप किया जाता है, फिर प्रॉपर्टी उनकी हथियाने के लिए एक ऐसा मोडस ऑपरेंडाई किया जाता है, कानून करने का एक ऐसा विचित्र तरीका अपनाया जाता है जो सेंसेशनल न्यूज़ बन जाता है। क्राइम पेट्रोल, सावधान इंडिया या नेटफ्लिक्स के क्राइम एपिसोड की दुनिया में आज एक रियल केस मैं आपसे शेयर करूँगा ताकि हमारे रिमांड काउंसिल, पर्टिकुलरली हमारे स्टेशन हाउस ऑफिसर्स यानी कि हमारे इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज, पुलिस सतर्क रहे किस तरीके से इस केस में 27 सर्कमस्टांसेस को साइंटिफिकली, जी हाँ साइंटिफिकली, हर्पेटोलॉजिस्ट यानी कि जिनको सांपों की नॉलेज हो उनकी मदद लेके, वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट्स जो हमारे वाइल्ड लाइफ ऑफिसर्स हैं उनकी मदद लेके, और इसके बाद केमिकल एनालिसिस करवा के, ना कि केवल अपने कंजेक्चर, सरमाइजेस या हीरोइज्म से केस को प्रूव किया। हम अपने पुलिस ऑफिसर्स को ये रिक्वेस्ट करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर में भारत लगातार बहुत ही ख़राब रैंकिंग के साथ एक इग्नोमिनस रिकॉर्ड बना रहा है। अंडर ट्रायल हमारे यहाँ 68% जेलों में है और कन्विक्ट केवल 33%। पूरे वर्ल्ड में ये उल्टा डाटा है। नतीजा, कभी दाताराम, कभी अरिनेश, कभी लगातार सतिंदर अंतिल की जजमेंट के बावजूद हम रॉन्गफुल अरेस्ट करते हैं, हम बेमतलब का अरेस्ट करके अंडर ट्रायल बना देते हैं और गरीबी के कारण 445 सीआरपीसी की नॉलेज के कारण, 436 ए की लैक ऑफ नॉलेज के कारण या अनट्रेंड रिमांड काउंसिल या लीगल एड काउंसिल के कारण हमारे गरीब मार्जिनलाइज्ड एक्यूज्ड जेलों में रहते हैं। हम ये उम्मीद करते हैं फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स, हर्पेटोलॉजिस्ट और साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ जो मिनिमम फेयरनेस है इन्वेस्टिगेशन का वो प्रोवाइड करेगी हमारी पुलिस, ताकि उत्तरा मर्डर केस जिसमें एक मेंटली रिटार्टेड काइंड ऑफ या DIFFERNTIALLY ABLED या बेडरिडन विक्टिम को शादी के झांसे से फंसाया गया और फिर कभी सात हज़ार रुपये में वाइपर, छोड़ा गया सीढ़ी पर और उससे बच गई तो फिर दूसरा कोबरा खरीदा गया सात हज़ार रुपये में। और इस बार सिडेटिव या सिट्रिजन नाम का कोई भी केमिकल उसको खिलाकर स्टूपिफाई किया गया। Section 328 Indian penal code का ऑफेंस भी किया गया। वाइपर से तो लड़की बच गई 307 इंडियन पिनल कोड पर लग गया। लेकिन लगातार इंटरनेट में सांपों की नॉलेज लेता रहा पति, यानी कि सूरज एस कुमार। और फिर एक कोबरे वाले को कांटेक्ट किया, फिर सात हज़ार रुपये में कोबरा खरीदा और इस बार स्टूपिफाइंग सब्सटेंस दे के लड़की को बेहोश करने के बाद कोबरा से एक बार नहीं, दो बार कटवाया, जानबूझकर डिले किया हॉस्पिटल ले जाने के लिए और एश्योर किया कि लड़की मर जाए। और इसीलिए culpable homicide not amounted to murder नहीं, बाकायदा मर्डर का चार्ज यानी 302 लगा, जिसको डिफाइन किया गया 300 के फ़र्स्ट पार्ट में। अब यहाँ पर PAN INDIA आउटरीच प्रोग्राम के तहत अगर हम इतने सेंसिटाइज हो जाएँ कि लॉ का एक्सेस केवल अमीरों को नहीं, लॉ का एक्सेस केवल एबल बॉडीड को नहीं, बल्कि ज़्यादा ज़रूरत है कॉम्पिटेंट डिफेंस काउंसिल और कॉम्पिटेंट प्रोसिक्यूटर की, जहाँ पर विक्टिम जो है वो मार्जिनलाइज सोसाइटी से हो। ऐसी लड़की की फैमिली को victim compensation scheme Himachal Pradesh का 2019 और अगर हिमाचल ज़्यादा बेहतर नहीं है तो मनोहर और सुरेश जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है उसके बेसिस पर केरला की विक्टिम कॉम्पेंसेशन स्कीम के तहत उनको कॉम्पेंसेट करना, क्योंकि यहाँ उथरा मर गई तो उसके कोई माँ बाप जो भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको मुआवजा देना। और नालसा के स्कीम में और अगर हिमाचल के स्कीम में कॉन्फ्लिक्ट है, क्योंकि नालसा वीमेन स्पेसिफिक है, हिमाचल का स्कीम जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट होने पर नालसा प्रिवेल करता है। इस तरीके से आपने इस छोटे से वीडियो में विक्टिम कॉम्पेंसेशन कॉम्पेंसेशन स्कीम के बारे में जाना और पुलिस वालों ने ये जाना कि साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन भी जो है वो फंडामेंटल राइट है एक्यूज़ का, विक्टिम का, और इसी से कन्विक्शन का लेवल जो है बढ़ता है। जब लॉ एंड कन्विक्शन का लेवल बढ़ेगा तो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन सुधरेगा और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन सुधरेगा तो देश में लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे, इन्वेस्टमेंट होगा तो देश डेफिनेटली प्रॉस्परस करेगा और एक विन विन सिचुएशन आएगा। हर एक स्टेक होल्डर को ये समझना चाहिए, PAN INDIA मूवमेंट केवल घर टू घर, डोर टू डोर घूमना और इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन वाउचर बांटना नहीं है, असली बदलाव लाना है। अगर आपको लगता है, ध्यान से सुने रिमांड काउंसिल या लॉ स्टूडेंट, अगर आपको लगता है कि पुलिस साइंटिफिक तरीके से आगे नहीं बढ़ रही, जैसे यहाँ पर बढ़ी, यहाँ पर देखा गया कि सांप अपने आप इतनी ऊँची खिड़की से नहीं जा सकता। हर्पेटोलॉजिस्ट के बयान लिए गए जिसने कहा कि कोई भी सांप अपनी जितनी भी उसकी लेंथ है उसके वन थर्ड से ऊँचा खुद खड़ा नहीं हो सकता, यानी खड़े होने का मतलब है कि वो खिड़की से पार नहीं आ सकता। तो इसका मतलब ओकेजन, अपॉर्चुनिटी, ये सब हस्बैंड के पास था, सेक्शन सेवन में जो रेलेवेंट है।
इससे पहले भी हुआ कि वाइपर सीढ़ी में मिला और फिर कोबरा, जबकि उस घर में कहीं से एंट्री नहीं थी। सेक्शन 14 और 15 में लगातार कोई चीज़ हो तो वो एक्सीडेंटल नहीं, इंसिडेंटल हो जाती है, ये भी एविडेंस एक्ट में लिखा है। 293 सीआरपीसी और सेक्शन 45 एविडेंस एक्ट की मदद से हर्पेटोलॉजिस्ट और वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट्स की मदद से ओपिनियन बनाया गया, ना कि लेमैन की तरह या फैंटेसी वर्ल्ड में नेटफ्लिक्स सावधान इंडिया को देख देख कर माइंड बनाया गया। इस ऑब्जेक्टिविटी और साइंटिफिक टेम्परामेंट से जब कन्विक्शन होती है तो इससे लोगों का विश्वास बढ़ता है। और इंटरनेट में लगातार सर्च करना, को कॉल डिटेल लिया गया, इंटरनेट से गूगल से मदद ली गई। टोटल 27 सर्कमस्टांसेस से साइंटिफिकली इस केस को प्रूव करने के कारण आज PAN INDIA आउटरीच प्रोग्राम में मैंने आप सबके लिए Suraj S Kumar state of Kerala की जजमेंट को उठाया और शेयर किया। जय हिंद, जय हिमाचल।